Hello friends, welcome to our YouTube channel my school. आज अपने वीडियो में हम बात करने वाले हैं fundamental theorem of arithmetic के बारे में, जो है class 10 chapter number 1 real number से। ओके, सो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। आपने अपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा होगा कि जो नेचुरल नंबर होते हैं उनको हम प्राइम नंबर्स की प्रोडक्ट के रूप में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब ये नेचुरल नंबर क्या होता है आपको याद होगा, हमने अपने सबसे पहले वीडियो में ही पढ़ा था Real numbers के। नेचुरल नंबर होते हैं 1 2 3 4 5, बेसिकली काउंटिंग नंबर्स जो 1 से स्टार्ट होते हैं। और प्राइम नंबर क्या होते हैं? प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो खुद से और 1 से, इनसे अलग, इनसे अलग किसी दूसरे नंबर से डिवाइड नहीं होते हैं, वो सभी नंबर प्राइम नंबर्स होते हैं। सो, अब हम एग्जाम्पल से देख लेते हैं। हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है जिसमें हमने एक नेचुरल नंबर लिया है, इसको हम कंपोजिट नंबर भी कह सकते हैं, 32760। अब अगर हम इसको फैक्टराइज करें, इसके फैक्टर करें, तो सबसे पहला छोटा, सबसे छोटा नंबर प्राइम नंबर आपको कौन सा दिख रहा है यहाँ पर, जिससे हम इस नंबर को डिवाइड कर सकते हैं, 2। सो जब हम इसे 2 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 16380। अब हम क्या देखते हैं, वापस ये 2 से डिवाइड हो सकता है, तो हम अगेन इसको 2 से डिवाइड करेंगे, ये आ जाएगा 8190, यही आएगा। इसको हम अगेन 2 से डिवाइड हो जाएगा, ये 4095 आ जाएगा। अब हम क्या देखते हैं, ये 2 से तो डिवाइड होगा नहीं, 2 से नहीं होगा ये डिवाइड। सो अब हम क्या करेंगे, अब हम देख चेक करेंगे कि ये 3 से डिवाइड होता है या नहीं। सो ये 3 से डिवाइड हो रहा है। 3 से डिवाइड करने के बाद क्या आया, 1365। अगेन देखेंगे कौन से नंबर से डिवाइड हो रहा है, 3 से डिवाइड हो रहा है, ये आ गया 435। अब हम क्या देखते हैं कि किससे डिवाइड हो रहा है, 5 से। Then 91 आ जाता है, उसके बाद किससे डिवाइड हो रहा है, 7 से। 7 से डिवाइड करने के बाद क्या आता है, 13। 13 खुद से एक प्राइम नंबर है। सो अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, 32760 को। अब हम इस नंबर को लिख सकते हैं इन सभी नंबर्स की प्रोडक्ट के रूप में लिख सकते हैं। सो हमने इसको ऐसे एक्सप्रेस कर दिया, 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3 multiply 5 multiply 7 multiply 13। अब हम इसको कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, यहाँ पर 2 के कितने पावर्स हैं, 3, 2 raise to the power 3, 3 के कितने पावर हैं, 2। सो ये हम ऐसे लिख सकते हैं 5 7 13, ये हो गया। So basically fundamental theorem of arithmetic कहता क्या है, ये कहता है कि कोई भी कंपोजिट नंबर को हम प्राइम नंबर के प्रोडक्ट के रूप में फैक्टराइज कर सकते हैं। वो सभी फैक्टराइजेशन यूनिक होने चाहिए। मींस हमने जो प्रीवियस एग्जाम्पल पढ़ा था उसमें हमने जो नंबर लिया था वो था 32760, जिसके फैक्टर क्या आए थे, 2 raise to the power 3 multiply 3 raise to the power 2 multiply five multiply seven multiply thirteen. Unique से क्या मतलब है यहाँ पर? यूनिक से हमारा मतलब है कि इस नंबर के फैक्टर यही हो सकते हैं। अगर हम सपोज कीजिए यहाँ पर थ्री की पावर टू को चेंज करके थ्री की पावर थ्री कर दें और यहाँ से फाइव हटा दें, तो क्या ये नंबर कंपोजिट नंबर सेम आएगा? नहीं आएगा। सो, ये जो फैक्टराइजेशन होता है हमारा, ये हर एक नंबर के लिए यूनिक होता है, पर इस पर ऑर्डर का कोई डिफरेंस नहीं पड़ता। मीन्स इनका ऑर्डर अगर हम चेंज कर दें तो भी इनकी मल्टीप्लिकेशन सेम ही रहेगी। Means three raise to the power two multiply two raise to the power three multiply seven multiply five multiply thirteen. यहाँ पर हमने क्या किया, इनका ऑर्डर चेंज किया, ऑर्डर चेंज किया। सो, इसको हम ऑर्डर चेंज करके ऐसे भी लिख सकते हैं, उससे इसके प्रोडक्ट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Okay, so basically fundamental theorem of arithmetic में ये कहना चाहता है कि कोई भी कंपोजिट नंबर को हम प्राइम नंबर के फैक्टराइजेशन फॉर्म में लिख सकते हैं, बस वो फैक्टर जो है हर एक कंपोजिट नंबर के लिए यूनिक होंगे और उनका ऑर्डर से कोई डिफरेंस नहीं होता अगर हम ऑर्डर को भी चेंज कर देते हैं। सो, इसका यही एग्जाम्पल दिया है हमने एक यहाँ पर कि two multiply three multiply five multiply seven को अगर हम ऐसे लिख देते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ओके, यही थी हमारा हमारी fundamental theorem of arithmetic. इसका यूज़ आप मैथमेटिक्स में भी करेंगे और अदर फील्ड्स में भी इसके एप्लीकेशंस होते हैं। सो, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक एग्जाम्पल के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.